हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का टॉप टेन क्लासेस के प्यारे से यूट्यूब फैमिली पर स्वागत है। गाइस आज की लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा दस की भौतिक विज्ञान की विद्युत धारा के चैप्टर की बात करेंगे। प्यारे बच्चों आज हम लोगों आज हम लोग विद्युत धारा में विद्युत धारा को ही समझेंगे और साथ साथ में और कुछ टॉपिक का अध्ययन करेंगे। वो टॉपिक रहने वाली हैं विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर। यानी आज हम तीन टॉपिक का चर्चा करेंगे, विद्युत धारा, विद्युत विभव, विद्युत विभवांतर। तो कहीं मत जाइएगा प्यारे बच्चों, इतनी टॉपिकों का हम लोग चर्चा करने के बाद आज की क्लास में जो है कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे प्यारे बच्चों। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट कर लेते हैं। लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नया आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा प्यारे बच्चों, और वीडियो पसंद आता तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए सबसे सब पहले हम समझते हैं विद्युत धारा क्या होता है प्यारे बच्चों। अब विद्युत धारा की शुरुआत तो आवेश से होता है। अगर हमने कल देखा, कल की क्लास अगर आपने देखा होगा, इससे पहले वाली जो क्लास आई है तो वहां पर विद्युत आवेश के बारे में मैंने बताया था। अब विद्युत आवेश क्या होता है ध्यान से समझिएगा। अगर भैया एक बात मैं आपको बताऊं, जो ये विद्युत आवेश होता है ना, बड़े कमाल का है। ये अगर एक जगह स्थिर है, अगर ये एक जगह रुका है तो ये तो क्या उत्पन्न करेगा। अगर ये रुका हुआ है, यदि विद्युत आवेश स्थिर है, यदि विद्युत आवेश क्या है, स्थिर है, मतलब रुका है, चल नहीं रहा है, मतलब मिला जुला एक जगह स्थिर है, तो जब विद्युत आवेश स्थिर है तो ये क्या उत्पन्न करेगा भैया, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा। क्या उत्पन्न करेगा, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, समझ रहे हैं ना। और अगर ये विद्युत आवेश क्या हो जाए, गतिमान हो जाए, जरा सा समझिए, यदि विद्युत आवेश क्या हो जाए, गतिमान हो जाए, हलचल हो जाए, मतलब एक जगह से दूसरे जगह चलने लगे, तो वो क्या उत्पन्न करता है, विद्युत धारा उत्पन्न करता है। क्या उत्पन्न करता है प्यारे बच्चों, विद्युत धारा। यानी ये बात हमको समझना होगा कि जो विद्युत आवेश होता है, अगर वो स्थिर है, वो रुका हुआ है, तो अपने चारों तरफ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न करेगा, और अगर वो गतिमान है तो विद्युत धारा उत्पन्न करेगा। तो प्यारे बच्चों विद्युत धारा किसे कहते हैं, आवेश एक स्थान से दूसरे स्थान तक चला जाए तो जो उत्पन्न होता है वो क्या कहलाता है, धारा कहलाता है। यानी अब आवेश में कौन होता है, इलेक्ट्रॉन होते हैं, इलेक्ट्रॉन ही चलते हैं ना प्यारे बच्चों। तो हम ध्यान से समझेंगे, इलेक्ट्रॉनों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाना ही धारा कहलाती है। क्या आपको इतनी बात समझ आई? मक्खन वाली डेफिनेशन अब हमको चाहिए, तो मक्खन वाली परिभाषा क्या होने वाली प्यारे बच्चों, ध्यान से समझिएगा। आवेश, अब ध्यान से समझो जो वर्ड मैं बताने जा रहा हूं, मैंने कहा जैसे जल का बहाव, अगर हम बात करें जल का बहाव, तो जो जल का बहाव होता है ना प्यारे बच्चों, वो होता है जल का बहाव मतलब जल का प्रवाह, जल का बहाव मतलब जल का प्रवाह। अगर मैं कह दूं दूध का बहाव, दूध बह रहा है तो भैया दूध के बहाव को हम कहते हैं दूध के प्रवाह। उसी प्रकार अगर आवेश बह रहा है तो आवेश के बहाव को हम आवेश का प्रवाह कहते हैं। प्यारे बच्चों एक बार मैं फिर से आपको क्लियर कर देना चाहता हूं, जल का बहाव मतलब जल जब बहता है तो उसको हम जल के प्रवाह भी कह सकते हैं, दूध बह रहा है तो हम दूध के प्रवाह भी कह सकते हैं। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों जब आवेश का बहाव होता है, आवेश बहना स्टार्ट होता है, तो आवेश के बहने के कारण चालक में एक करंट उत्पन्न हो जाती है, जिसे हम क्या कहते हैं, विद्युत धारा कहते हैं। क्या इतनी बात आपकी क्लियर हुई प्यारे बच्चों? तो आइए हम उसको लिखते हैं, विद्युत धारा क्या होती है। विद्युत धारा होती है भैया आवेश की प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं, या दूसरे शब्दों में कहें एकांक समय में, एकांक सेकंड में बहने वाली जो आवेश की मात्रा होती है वो भी विद्युत धारा कहलाती है। तो आइए, आवेश के प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते हैं, आवेश के प्रवाह दर को विद्युत धारा कहते। अगर हम इसी को व्यंजक रूप में लिखना चाहें तो वो क्या हो जाएगा, विद्युत धारा बराबर क्या होगा प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, विद्युत धारा बराबर क्या होगा, आवेश बटे समय। क्या हो जाएगा, आवेश बटे समय। ध्यान से देखिएगा, आवेश बटे समय। अब विद्युत धारा जो होता है उसे हम आई से व्यक्त करते हैं। किससे व्यक्त करते हैं प्यारे बच्चों, आई से। तो क्या हो जाएगा, कैपिटल I small I दोनों दिखाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आवेश को कैपिटल क्यू स्मॉल क्यू दोनों से, और क्या हो गया टी। तो जो विद्युत धारा का फार्मूला हो गया वो हो गया I equal to Q upon क्या होता है, टी होता है प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखिएगा, अगर हम यहाँ विद्युत धारा के बारे में बात करें तो विद्युत धारा कौन सी राशि होती है, विद्युत धारा एक अदिश राशि होती है। कौन सी राशि होती है प्यारे बच्चों, एक अदिश राशि। अर्थात इसको व्यक्त करने के लिए दिशा की जरूरत नहीं होती, नहीं होती, केवल परिमाण की जरूरत होती है प्यारे बच्चों। तो विद्युत धारा कौन सी राशि है प्यारे बच्चों, एक अदिश राशि है। अगर हम चर्चा करें इसके मात्रक की, इसके मात्रक की एस आई पद्धति में मात्रक, तो विद्युत विद्युत धारा का जो एस आई पद्धति में मात्रक होता है प्यारे बच्चों वो अब हम अगली चर्चा करते हैं कि इसका और कौन सा मात्रक होता है, जिसे हम कहते हैं एम के एस पद्धति में। तो प्यारे बच्चों जो एम के एस पद्धति में मात्रक होता है वो होता है आवेश का मात्रक होता है कूलाम और समय का मात्रक होता है सेकंड। तो एम के एस पद्धति में एम के एस पद्धति में ठीक एम के एस पद्धति में धारा का मात्रक, धारा का जो मात्रक होता है वो कहाँ से मिलता है? आवेश का मात्रक कूलाम और समय का मात्रक सेकंड। तो कूलाम प्रति क्या होता है? सेकंड होता है। इस प्रकार प्यारे बच्चों हम यहाँ से एम के एस पद्धति की भी मात्रक बता सकते हैं। अब हम थोड़ी सी और बात करें इनके बारे में कि और क्या होती है विद्युत धारा के बारे में, और थोड़ी बहुत डिटेल अगर हम लोग लेना चाहें तो ये ले सकते हैं कि जो प्यारे बच्चों विद्युत धारा होती है वो दो प्रकार की होती है। क्या होती है विद्युत धारा? क्या कितने प्रकार की होती है? दो प्रकार की। तो लिख सकते हैं। अगला जो पॉइंट अगर हम लिखना चाहें तो विद्युत धारा दो प्रकार का होता है। विद्युत धारा दो प्रकार की होती है, दो प्रकार के होते हैं। अगर हम बात करें कौन कौन सा, पहला आता है प्रत्यावर्ती धारा। कौन सा आता है प्यारे बच्चों? पहला आता है प्रत्यावर्ती धारा और दूसरा आता है दिष्ट धारा। कौन सा आता है? दिष्ट धारा। प्रत्यावर्ती धारा को शॉर्ट फॉर्म में ए सी कहते हैं और उसे कहते हैं डी सी। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? डी सी कहते हैं। ठीक, अब हम उनके बारे में हल्का फुल्का जान लेते हैं, बाकी आप लोग जब हाई स्कूल पास करके इंटर में आएंगे तो वहां बात करेंगे प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा के बारे में। आइए हम लोग समझते हैं प्रत्यावर्ती धारा, थोड़ा सा समझेंगे बस। अब अगर मुझे प्रत्यावर्ती धारा समझनी है प्यारे बच्चों, तो आपके घरों में, हमारे घरों में, किसी के घरों में जो भी करंट आती है प्यारे बच्चों, वो कौन सी धारा होती है? प्रत्यावर्ती धारा होती है। अब आप सोचिए ये क्या होता है? ये वो धारा होती है जिसका परिमाण जिसका परिमाण लगातार क्या होता रहता है? बदलता रहता है। देखिए ये ये प्रत्यावर्ती धारा है, ये इस नुमा ऐसे, इससे ऐसे समझिए, प्रत्यावर्ती धारा वे धारा होती है। आप इसको समय मान लीजिए, इसको क्या मान लीजिए? समय, और इसे क्या मान लीजिए? परिमाण, इसे क्या मान लीजिए? परिमाण आई। अब देखिए जब आप यहाँ पर होंगे तो धारा ये होगी, जब आप यहाँ पर होंगे तो धारा ये हो जाएगी, जब आप यहाँ पर होंगे तो धारा ये हो जाएगी, जब यहाँ पर होंगे तो धारा ये हो जाएगी, जब यहाँ पर आएंगे तो यहाँ यहाँ पर शून्य हो गए। मतलब हर एक पल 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 हर एक क्षण धारा जो है बदलती रहती है, परंतु एक समय बाद एक समय बाद धारा की दिशा जो ऊपर होती है वो धारा की दिशा क्या हो जाती है, नीचे हो जाती है। प्यारे बच्चों इस बात को ध्यान दीजिए। फिर एक समय बाद धारा की दिशा फिर बदल जाती है, फिर ऊपर हो जाती है। यानी इस बात को समझना है, प्रत्यावर्ती धारा वह धारा होती है जो समय के साथ परिमाण बदलती है और एक समय अंतराल बाद दिशा भी क्या हो जाए, बदल जाए, वो धारा क्या कहलाती है, प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। तो हम इसकी परिभाषा दे सकते हैं भैया, समय के साथ साथ, या कह दें प्रत्यावर्ती धारा वो धारा होती है जिसका परिमाण समय के साथ लगातार बदलता रहता है और जो दिशा होती है एक समय अंतराल बाद बदल जाती है। तो ये लिख तो गाइस देखिएगा, प्रत्यावर्ती धारा आपने समझा कि वे धारा या वह धारा जिसका परिमाण समय के साथ लगातार बदलता रहता है और एक निश्चित समय अंतराल बाद इसकी दिशा भी बदल जाती है, वो प्रत्यावर्ती धारा कहलाती है। इसे हम शॉर्ट फॉर्म में ए सी भी करंट कहते हैं, अल्टरनेटिंग करंट कहा जाता है। अब आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो दिष्ट धारा होती है वो दिष्ट धारा क्या होती है कि वह धारा वह धारा जिसका परिमाण समय के साथ लगातार नहीं बदलता, अर्थात समय के साथ नियत रहता। देखिए ये जो लाइन है ये दिष्ट धारा को व्यक्त कर रहा है, ये समय को व्यक्त कर रहा है। जैसे जैसे समय बढ़ता जा रहा है परंतु इसकी न तो परिमाण बदल रहा है न तो इसकी दिशा बदल रही है प्यारे बच्चों। यानी डी सी करंट वह करंट होती है जिस जो परिमाण के साथ, जो समय के साथ परिमाण नहीं बदलती और न तो उसकी दिशा बदलती है प्यारे बच्चों। ये या तो शून्य पे रहेंगी या तो एकदम हाई पे रहती हैं। डी सी करंट आपका वो होता है जो आप लोग बैटरी सेल इन्वर्टर से प्राप्त करते हैं, और ए सी करंट क्या होती है जो आप लोग विद्युत मेन से है या डायनेमो से जो करंट प्राप्त होती है वो क्या होते हैं, आपके प्रत्यावर्ती धारा होते हैं। उम्मीद है कि आपको प्रत्यावर्ती धारा और दिष्ट धारा जरूर समझ में आया होगा प्यारे बच्चों। अब यहीं से एक प्रश्न बन जाता है कि यहीं से एक प्रश्न क्या बनता है कि हाई स्कूल एग्जाम में या इंटर के एग्जाम में प्यारे बच्चों एक बहुत बार पूछ लिया जाता है कि एक एम्पियर धारा से आप क्या समझते हैं, एक एम्पियर धारा से आप क्या समझते हैं, सोचिए जरा सा। अब अब आप सोचेंगे अरे सर जी ये तो बताया ही नहीं हम लोगों को। तो प्यारे बच्चों एक एम्पियर धारा आप इस फार्मूले से आराम से बता सकते हैं। अब सोचो कि आपको आई की वैल्यू एक चाहिए, तो एक कब होगा, जब Q की वैल्यू एक कूलाम हो और T की वैल्यू क्या हो, एक सेकंड हो। समझिए जरा सा, एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हो तो जो धारा उत्पन्न होगी वो धारा क्या होगी, एक एम्पियर होगी। यानी यदि एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित होता है तो बहने वाली धारा एक एम्पियर कहलाती है। तो हम लिख सकते हैं प्यारे बच्चों, यदि एक सेकंड में एक कूलाम आवेश प्रवाहित हो, एक कूलाम आवेश क्या हो, प्रवाहित हो, एक कूलाम आवेश क्या हो, प्रवाहित हो, तो बहने वाली धारा बहने वाली धारा एक एम्पियर धारा कहलाती है, एक एम्पियर धारा कहलाती है। प्यारे बच्चों, इस प्रकार आप एक एम्पियर धारा को परिभाषित कर सकते हैं। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिएगा। उम्मीद है कि आपको विद्युत धारा क्लियर हो गया होगा प्यारे बच्चों। अब हम चर्चा करेंगे विद्युत विभव और विद्युत विभवांतर की। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हे गाइस, आइए हम देखते हैं विद्युत विभव इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और विद्युत विभवांतर पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में जानते हैं। क्या होता है इलेक्ट्रिक पोटेंशियल और क्या होता है पोटेंशियल डिफरेंस। प्यारे बच्चों ध्यान से देखिएगा, ये दोनों एक दूसरे के जुड़े हुए हैं, बस थोड़ा सा अंतर है। ध्यान से अब पहले हम थोड़ा सा रफली समझेंगे, तब हम आएंगे डिफिनेशन की तरफ। ठीक, समझिए जरा सा। अब इस हेडिंग को बाद में समझते हैं। ये मैंने कहा आवेश रख दिए, क्या रख दिए भाई, आवेश। जब आप बताओ आवेश को स्थिर रख दिए, तो मैंने अभी बताया जब आवेश रुका रहेगा तो उसके चारों तरफ विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होगा। तो मान लेते हैं जो इसके चारों तरफ ये राउंडिंग वाली एरिया थी, ये एरिया विद्युत क्षेत्र को उत्पन्न कर रही थी। किसको उत्पन्न कर रही थी प्यारे बच्चों? विद्युत क्षेत्र को उत्पन्न कर रही थी। क्या आप समझ रहे हैं? ये टोटल एरिया मैं लिख भी दे रहा हूं प्यारे बच्चों, ये टोटल जो एरिया है वो विद्युत क्षेत्र है। ठीक, अब हम क्या किए कि अनंत से, कहां से प्यारे बच्चों, अनंत से, ये मान लेते हैं इनफाइनाइटी दूरी है और ये अनंत है। ठीक, अनंत से एक परीक्षण आवेश को, अब प्रश्न उठा कि सर जी आप बताओ ये परीक्षण आवेश क्या होता है। परीक्षण आवेश केवल काल्पनिक आवेश होता है जो कि सदैव धनात्मक होता है। मान लेते हैं कि अनंत दूरी पर किसी कोई एक परीक्षण आवेश रहता था बहुत साल पहले से, उसको गए आप ले आने, ऐसा नहीं। अनंत पे एक परीक्षण आवेश मतलब एक धनात्मक आवेश की कल्पना करते हैं, समझे आप? तो यही चीज मैं कह रहा हूं कि अनंत दूरी पर एकांक कोई एक परीक्षण आवेश है, अब उसको आप वहां से विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी एक बिंदु तक, बिंदु ए तक की बात किया जा रहा है, किसी एक बिंदु ए तक ले आने में, किसी बिंदु ए तक ले आने में कुछ तो कार्य करोगे, कुछ कार्य करोगे या नहीं करोगे भाई? चलो इमेजिन करते हैं मुझे वहां से गेहूं का बोझ उठा के यहां तक ले आना था, अपने घर पे रखना था, तो भाई गेहूं का बोझ उठाओगे, लेके आओगे, कुछ ना कुछ कार्य करोगे, परंतु साइंस की तुलना में कुछ कार्य नहीं करोगे, क्योंकि कोण नब्बे हो जाता है, कार्य शून्य हो जाता है, ठीक। परंतु मैं आपको ये समझाना चाहता हूं, चलो उसको मैंने इस पे न रखकर, सर पे न रख के हाथ पे रख के लेके आया, तब तो कार्य शून्य नहीं हुआ। तो मैंने कहा हाथ में ऐसे लिया एकांक आवेश को अनंत से, अनंत से यहां तक ले आने में जो कार्य करेंगे और जिसको लेके आ रहे हो उसका अनुपात ही विद्युत विभव कहलाता है। इस बिंदु का, जिस बिंदु पे ले आके छोड़े हो, आप समझिए। अब डेफिनेशन सुनिए, एकांक परीक्षण आवेश को अनंत से, अनंत से एकांक परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के अंदर, विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी एक बिंदु तक ले आने में जो कार्य करना पड़ता है वही कार्य उस बिंदु का इलेक्ट्रिक पोटेंशियल कहलाता है। आपको कुछ न कुछ जरूर वर्क करना पड़ेगा प्यारे बच्चों। आइए हम इसको लिखते हैं, ध्यान से समझिएगा। अनंत से, एकदम प्यारा वाला डेफिनेशन बताएंगे। अनंत से एकांक, क्या? अनंत से एकांक परीक्षण आवेश को, एकांक परीक्षण आवेश, अगर आप लिखना चाहो तो यहाँ क्यू not लिख सकते हैं। एकांक परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के अंदर, क्या? विद्युत क्षेत्र के अंदर, विद्युत क्षेत्र के अंदर, विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी एक बिंदु तक, किसी एक बिंदु, अब एक बिंदु आपका ए हो सकता है, चाहे बी हो जाए, चाहे जो भी हो, किसी एक बिंदु तक ले आने में, ले आने में किया गया कार्य, किया गया कार्य तथा जिसको ले आ रहे हो प्यारे बच्चों, तथा परीक्षण आवेश का अनुपात, तथा परीक्षण आवेश का अनुपात, परीक्षण आवेश का अनुपात उस बिंदु का अनुपात उस बिंदु का विद्युत विभव कहलाता है। उस बिंदु का विद्युत विभव कहलाता है। आइए एक बार हम लोग फिर से समझते हैं डेफिनेशन के हिसाब से उसको। देखिए, अनंत से एकांक परीक्षण आवेश को, अनंत से एकांक परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के अंदर, विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी एक बिंदु तक, वो बिंदु ए है प्यारे बच्चों, किसी एक बिंदु तक ले आने में जो कार्य कर रहे हो वो और जिसको ले आ रहे हो इसका और इसका अनुपात ही उस बिंदु का विद्युत विभव कहलाता है। अगर हम फार्मूला लिखना चाहें प्यारे बच्चों तो ये क्या हो जाएगा, विद्युत विभव बराबर, विद्युत विभव बराबर क्या हो जाएगा, किया गया कार्य, तो कार्य बटे क्या हो जाएगा, परीक्षण आवेश। कार्य बटे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, परीक्षण आवेश। अब ध्यान से देखिए, कार्य कौन है, डब्लू है। कार्य कौन है प्यारे बच्चों, डब्लू। परीक्षण आवेश क्यू not, विभव को हम लोग वी से व्यक्त कर दे रहे हैं, तो V equal to क्या हो जाएगा, W upon Q not. अब आइए अगर हम इसके मात्रक की चर्चा करें तो क्या होगा, इसका मात्रक जो होता है प्यारे बच्चों वो होता है जूल प्रति कूलाम। जूल प्रति क्या कूलाम होता है प्यारे बच्चों, या या वोल्ट होता है। क्या होता है, या वोल्ट होता है। ठीक, क्या होता है, वोल्ट होता है। यह एक अदिश राशि, कौन सी राशि प्यारे बच्चों, अदिश। तो यह एक अदिश राशि है। कौन सी राशि है प्यारे बच्चों, अदिश राशि है। ठीक ना, कौन सी राशि प्यारे बच्चों, अदिश राशि है। अब आपने इस ये मात्रक कहां से लाया, डब्ल्यू का मात्रक जूल, क्यू not का मात्रक कूलाम, आवेश ही है ना। तो ये हो गए प्यारे बच्चों। अब हम समझते हैं कि वैद्युत विभवांतर यानी पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, तो आइए हम उनको समझते हैं। अब पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, अब जो आवेश आप अनंत से लेके आ रहे थे ना, उसको आपको अनंत से नहीं लाना है प्यारे बच्चों, जो आवेश आप अनंत से ले आ रहे थे वो अनंत से नहीं लाना, इस बार विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी भी एक बिंदु से ले आइए, वो बिंदु ए हो सकता है और अगला बिंदु क्या हो सकता है, बी। तो किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किसको, आवेश को, जो कार्य करोगे वो कार्य इन बिंदुओं के बीच का वैद्युत विभवांतर कहलाता है। एक बार फिर से प्यारे बच्चों, एकांक परीक्षण आवेश को, एकांक परीक्षण आवेश को विद्युत क्षेत्र के अंदर, विद्युत क्षेत्र के भीतर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में किया गया कार्य और परीक्षण आवेश का अनुपात ही इन बिंदुओं के बीच का वैद्युत विभवांतर कहलाता है। आइए, विद्युत क्षेत्र के अंदर एकांक परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक ले जाने में जो कार्य करोगे वो उन बिंदुओं के बीच का क्या कहलाता है, विद्युत विभवांतर कहलाता है बच्चों। तो हम फार्मूला इसको भी लिख सकते हैं, विद्युत विभवांतर, विद्युत विभवांतर बराबर होगा किया गया कार्य, तो कार्य बटे परीक्षण आवेश। ठीक, ध्यान से समझिए। अब क्या होता है, विद्युत विभवांतर मान लेते हैं आप ए से बी को ले जा रहे थे ना, ए से बी तक, तो ए से बी यानी वी बी फिर माइनस ए बराबर कार्य डब्ल्यू परीक्षण आवेश क्यू not. ठीक, तो इसे V B minus V A बराबर डब्ल्यू अपान क्या हो जाता है, क्यू not. ठीक, इसका भी मात्रक बीमा सब कुछ वही है प्यारे बच्चों, केवल ये बदल जाएगी, यह एक सदिश राशि हो जाएगी। कौन सी राशि हो जाएगी प्यारे बच्चों, यह एक सदिश राशि है। ठीक, इस प्रकार आपका प्यारे बच्चों यहाँ पर विद्युत विभवांतर और विद्युत विभव दोनों टॉपिक आपकी क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। उम्मीद है कि प्यारे बच्चों आपको आज की क्लास जरूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आया होगा तो उन सभी दोस्तों के पास इस वीडियो को जबरदस्त शेयर कीजिएगा प्यारे बच्चों, जिनको लगता है कि हर हाई स्कूल के फिजिक्स वास्तव में हार्ड है। प्यारे बच्चों जरा सा भी हार्ड नहीं, उनको केवल अपने साथ जोड़ लीजिए आप लोग, उसके बाद सारी क्लासेस मक्खन की जैसी क्लियर होती जाएंगी। तो प्यारे बच्चों वीडियो देखिए, एंजॉय कीजिए प्यारे बच्चों। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखिए, तब तक के लिए जय हिंद जय Bharat। Thank you all dear student.